दोस्तों, हम सभी के लाइफ में अपना अपना कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट ज़रूर होता है, लेकिन घर में हम सभी का kitchen ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आज की इस वीडियो में मैं कुछ ऐसे यूज़फुल टिप्स शेयर करूँगी आपके साथ, जिसका जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। और जो टिप्स बहुत ही इंपॉर्टेंट भी हैं, साथ ही साथ हेल्पफुल हैं, टाइम और पैसा दोनों ही बचाते हैं। तो चलिए देख लेते हैं सबसे पहला टिप्स, जो कि चीनी से रिलेटेड है। चीनी में अक्सर नमी और मॉइस्चर देखने को मिलता है और जो कि बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो इससे हम किस तरह से सेव कर सकते हैं? तो दोस्तों, आपने अक्सर देखा होगा इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स हो या फूड आइटम्स या बॉटल या कुछ भी आप खरीदते हैं तो उसमें आपने देखा होगा एक इस तरह का पैकेट आपको देखने को मिलता है। ये वाइट कलर में भी हो सकता है या किसी और कलर में भी। दोस्तों, इसका काम क्या होता है? इसका काम होता है नमी को सोख लेना, क्योंकि इसके अंदर एक सिलिका जेल होता है, एक ऐसा पदार्थ जो नमी को सोख लेता है। इसकी सबसे अच्छी प्रॉपर्टी यही है कि इन्वायरमेंट यानी कि वातावरण में जो भी नमी मॉइस्चर है उसे सोख लेना। अगर आप इसे गौर से देखेंगे तो इसके ऊपर लिखा होगा एब्जॉर्बर, तो इसका काम ही है कि नमी को अंदर नहीं आने देता, इसीलिए सारे प्रोडक्ट्स के अंदर इसे रखा जाता है। तो दोस्तों, चीनी को सेव करने के लिए मॉइस्चर से आप इसके अंदर सिलिका जेल ऐड कीजिए, अच्छे से चीनी में कवर कर दीजिए, उसके बाद कंटेनर को क्लोज कर दीजिए। तो आप रिजल्ट खुद ही देखेंगे कि मॉइस्चर बिल्कुल भी अंदर चीनी में नहीं जाएगा, चीनी बिल्कुल भी ड्राई रहेगी और एकदम आपकी परफेक्ट बनी रहेगी। तो नेक्स्ट टाइम जब भी सिलिका जेल आपको मिलता है किसी भी प्रोडक्ट में तो आप बिल्कुल मत फेंकिएगा, इस तरह से आप यूज़ कर लीजिएगा। I hope कि ये टिप्स आपके लिए यूज़फुल रही हो। मेरी अगली जो टिप्स है वो टूथब्रश को लेकर है। जैसे कि हम सभी कहीं ट्रैवल पर जाते हैं, घूमने जाते हैं तो टूथब्रश ज़रूर लेकर जाते हैं और ले जाना भी बहुत ज़रूरी होता है। लेकिन कैरी करते समय प्रॉब्लम होती है क्योंकि फूड आइटम्स होते हैं, क्लॉथ्स होते हैं और भी चीज़ें होती हैं जो टच होती रहती हैं, तो ऐसे में सिक्योर नहीं रहती चीज़ें। तो आप क्या कीजिए, टिश्यू पेपर से एक कैप रेडी कर लीजिए, इससे आपका ब्रश भी सिक्योर रहेगा, खाने पीने की चीज़ें दूसरी जो हैं वो भी सेफ रहेंगी और आप इजीली कैरी कर सकते हैं, ट्रॉली में रख सकते हैं, हैंडबैग्स में भी रख सकते हैं। अगर आप घर में अपनी ब्रश को छोड़कर जा रहे हैं, डस्ट से बचाना चाहते हैं, तो भी आप इस तरह से कैप रेडी करके टूथब्रश पे इस तरह से आप देखिए टिश्यू पेपर पर लगा के रख कर घर पे जा सकते हैं, इससे डस्ट भी नहीं पड़ेगा। I hope कि आपको ये टिप्स यूज़फुल लगी हो। मेरी आखिरी जो टिप्स है वो नींबू से रिलेटेड है। अक्सर ऐसा होता है कि ज़्यादा क्वांटिटी में नींबू आ जाते हैं या नींबू सस्ते मिलते होते हैं तो भी हम उन्हें घर खरीद कर ले आते हैं, या लंबे समय तक हमें नींबुओं को फ्रेश और तरोताज़ा बना के रखना है तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए जिससे कि हम उसे स्टोर कर सकें, क्योंकि ये जल्दी गल जाते हैं और सड़ भी जाते हैं। तो आपको बस एक सिंपल सा टिप्स फॉलो करना है। इस तरह का कोई ब्राउन पेपर आप ले लीजिएगा और इसमें हम नींबू को अच्छे से स्टोर करेंगे। तो स्टोर करने से पहले नींबू में जो भी पानी है उसे अच्छे से साफ़ कपड़े से आप पोंछ लें, कोई भी मॉइस्चर या नमी नहीं होनी चाहिए। इसके बाद इस ब्राउन पेपर में आपको एकदम ईजिली इस तरह से आपको रैप कर देना है, तो इससे आपका नींबू एकदम सेफ बना रहेगा। और अगर आपके पास ये ब्राउन पेपर नहीं है तो आप टिश्यू पेपर का भी यूज़ कर सकती हैं। न्यूज़पेपर में भी इस तरह से रैप किया जा सकता है, लेकिन उसमें लंबे समय तक नहीं चलते हैं नींबू।
अच्छा, स्टोर करने के लिए कोई कंटेनर ले लीजिएगा, टाइट कंटेनर, और उसमें इन रैप किए हुए नींबू को आप रख दीजिएगा और फ्रिज में से आप स्टोर कर दीजिए। महीनों तक आपके नींबू बिल्कुल ही तरोताज़ा और एकदम फ्रेश दिखेंगे, बिल्कुल भी गलेंगे नहीं और सड़ेंगे नहीं। तो ये टिप्स आई होप कि आपको पसंद आई हो, यूज़फुल लगी हो। और भी जो मेरी टिप्स हैं अगर आपको पसंद आई हैं, यूज़फुल लगी हैं, थोड़ी सी भी इंटरेस्टिंग लगी हैं दोस्तों, तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ, ताकि वो भी इन टिप्स को फॉलो करके अपनी चीज़ों को सेव कर सके, लंबे समय तक चला सके। और आपको इन टिप्स में से कौन सा टिप्स सबसे बेस्ट लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इस तरह की और वीडियोज़ को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।